मुद्रण मजलीस और कांग्रेस के दर्मियान लबजी जंग बढ़ती जा रही है अजी की बात है गांधी बोन में मुद्रण में मुद्रण लिशेपीर ने एक साफ़ती दिला से उखतिब किया और सद्रमिजलीस बेरेश्टर असाद दुद्दी नविसी को अपनी एकड़ी तल्कित का निशाना बनाया उन्होंने का कि बेरेश्टर असुद्दी नविसी हमेशा ये कहते हैं और चैलेज़ करते हैं हज़रबाद हल्का पार्लिमान से इंतिखाबाद लड़कर जीत कर बता है मुद्दी ने कहा कि गोशामेल हल्का इसंबली जिसकी हुदूद बे दरुसलाम पे आता है और दरुसलाम मजलिस का हेड़कॉर्टर है और उस हल्का इसंबली पर राजा सिंग जो के बीजेपी का कारपूल है उसका खब्जा है सबसे पहले बारेश्टर असुदुद दिन अविसी इस हल्का को जीत कर दिखा है ये चालेज मुद्द अली शबीर की जानिब से सामने आया है साबक रियास्ति वजीर मुम्मद अली शबीर ने सकत तरफाद में सदर कुली मजलिस एत्याद मुस्मीन बैरेश्टर असुदुद दिन अविसी को अपनी शदीद तनकीत का निशाना बनाया और उनको बीजेपी और टियारस का एजेंट खरा दिया गारीबोन मुनकीदा साफ़ती इलास से किताब करते वे मुम्मद अली शबी में का कि राहूल गांदी ने अपने दौरात लंगाना के मुखे पर हवामी मसाहिल पर बात की और बीजेपी और टियारस हुमतों को अपनी तनकीत का निशाना बनाया राहूल गांदी ने अपने दौरे के मुखे पर मजलिस या उसकी खायत्त का नामने ना भी मुनासिब नहीं समझा और नहीं किसी खिसम की नंपर तनकीत की गई लेकिन असदुद्दीन अविसी नाजने क्यों राहूल गांधी को अपनी कंखीत का निशाना बनाया और सखतलफास इस्तिमाल किये मुहमद अलिशबीन ने सखतलफास में कहा कि असदुद्दीन अविसी पता नहीं कैसे बेरेश्टर बन गए हैं और वो बेरेश्टर हैं भी यह नहीं यह कोई यखीनी बात नहीं है हर बार वो सतही सियासत का मुझाहरा करते हैं और हर एक को चैलेंज करते हैं कि वो हैदराबाद से मुखाबला करें मुहमद अलिशबीन ने कहा कि अवाम का शओर जाग रहा है लेज़ा जल्दी कोई पुराने शेहं से भी मकाबला करेगा और जीत भी हसिन करेगा लेकिन सुब को चैलेंज करने वाले बेरेश्टर असर्दुदीन अवेसी इस बात की वजाहत करेंगे दरुस्सलाम जिसल्खा इसमबली की हुदूद में वो गोशा महल है और इस गोशा महल कायम में ले राजासिंग है जो हमेशा असर्दुदीन अवेसी और इनके अफरादे खानंग की तजमीर करते रहता है हैसे राजा सिंग को शिकिस देने में नाकाम सद्रमजिस बहरेश्टर असदुदीन अविसी को बड़े बड़े दावे नहीं करने चाहिए मुम्मद दिली शबीर ने कहा के जब राजुल गांदी ने बिजेपी और ट्यारस पर तनकीद की तो असदुदीन अविसी इसको परदाश्ट नहीं कर सके उन्होंने बीजेपी और टियारस की दरपर्दा हिमायत में राहूल गंदी और कांगरेस को तनकीत का निशाना बनाया और ये साबित कर जिया के वो बीजेपी के दरपर्दा और टियारस के खुले एजंट हैं गादी ओन में मुलाकिदा इस प्रेस कांप्रेस में मम्मदली शब्बीर के हमरा तलंगाना परदेश कांगरेस कमिटी के सदर रेवन फ्रेड़ी भी मजूते रंडु दिनाल पर्याटनल्लो राहोल गांधी गारु वरंगल सबालोगानी हैदरबास सबालोगानी एककडना यम्मयम मिशंबलोगानी नी वेक्थिकतेंगा असदो दियन वेसीयानी एककडना पेर परस्तावनक वच्चिन्दा रान पडु नी करप्रिंद को नस्तुन दया यम्मय इदि नीकु अंटे इवाला पूर्तिक प्रजलोगो तेलंगाना प्रजलोगो गाकोंडा यावात इंडिया प्रजलोगो अर्थम आई पहिंदी मेमु मान नी विशम लो छिप्पकुनना नूँ एजे टी आरेस एंड बीजेपी एजेंट गा मुंद को अच्छी दा मादेगारा कांटेस जेई माँ होल्ड सीटी लो जेई में दकले जेई बराब्बर अवस्वर मुन्ना पच्छोटा डेफरेट गा होल्ड सीटी गानी नूँ शीटी गानी चेश्ताम नीक को यवरको बैप्पड़ेदी कादू कानी नूँ समाधानम जेप्पू इवाला नूँ बीजेपी एजेंटा कादा याला पुरूफ है पेंदी यहारा टी आरस के ते नूँ डाइरेक्टर ने सब्बोर जेस्वनों नी माटा दियन पड़ो का आल इंडिया मजली सित्ते हादल मुस्लीमानी पाटी इतरा पाटी वालेको माटा आरते नीको कडपू इंदु कुनोच सेंदी नीको अंतर दम्मोंटे यारा चेपतो नूँ मन्नी मी हेड आफिस एकड़ उना दया दारुस सराव गोशा महल कांस्थांस येलो उस्तादी गोशा महल कांस्थेंस येवर दया राजा सिंग बीजेपी आरेसस राजा सिंग को एदरु के प्रना क्यांडिट बेटना होया दम्मोंटे पेटितन दुकू आ व्यक्ति उकोडे उन्नाडु मी की मी कुटुम्बानी की मे महललकू यववर की थिटेलीने व्यक्ति गादु वेरोड़ एम जब्पकुन्दा वनमे मालमिधा कत्तुलु करालरु एमेमो चिन्नोडु पेद्धोडु अम्मा अन्ना तम्मुण। मरी येनि पक्क्यक्यम नडु। मी हेटकोडर आयने कांस्थेंसिल वोंदी खायनोक्का माट्र माट्ड़वे अट्टे दीम्त्वरी जेशनारा नीमा अध्यक्षलोगारे आरोप मिचनारु नेन पूर्त का समर्तिस्तना तीनोबी एक है।